आप लोगों का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण psychic message मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। यहाँ पे कॉन्स्टेंटली आपके दिल में एक टाइप ऑफ वॉर चल रहा है। ऐसे समटाइम्स आप अपनी ज़िंदगी में एक ऐसे जब खाना बना रहे हो या कहीं पे भी हो या आप ड्राइविंग कर रहे हो, अपने ही दिमाग में आप कुछ लड़ने लगते हो या फिर आप कुछ नया चीज़ शुरू कर रहे हो एंड द फैक्ट इज़ अभी आप एक कुछ नया चीज़ शुरू करने जा रहे हो जिसमें आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, बहुत ज़्यादा ब्लेसिंग्स मिल सकता है। वहाँ पे भी आपको ये लगता है कि ओ समथिंग कुछ ना कुछ गड़बड़ होगा और फिर आप खुद से ही लड़ने लगते हो। These are some of the symptoms right now जिससे आप ये जान सको कि आपके लाइफ में एक्चुअली हो क्या रहा है। राइट now आप अपने आप को डिफाइन करना चाह रहे हो, अभी आप अपने टैलेंट को देखना चाह रहे हो एंड राइट now like आपका जो भी टैलेंट है आप उससे बात करना चाह रहे हो, बट राइट now आप अपना टैलेंट को कैसे प्रोजेक्ट करें एंड लाइक आप किसी के फ्रेम में फिट नहीं होना चाह रहे, बट स्टिल आप अपने टैलेंट को प्रोजेक्ट करना चाह रहे हो, बट यहाँ पे कुछ ना कुछ होता है जिससे आप मतलब ऐसा लगता है कि कोई ना कोई आएगा और आपसे लड़ने लगेगा या फिर आपसे कुछ चीज़ें छीन ली जाएंगी। आपको पर्सनली बिकॉज ऑफ दिस सारे इमोशन आपके आसपास हैं एंड बहुत सारे लोगों ने इस तरह के इमोशंस आपके ऊपर प्रोजेक्ट किया है। इस तरह के इमोशन से बचने के लिए सबसे पहली बात तो आप ये समझिए कि आप बहुत ज़्यादा टैलेंटेड हो, आप बहुत यूनिक हो and being yourself, like being original, stand out, like standing up for yourself, being original, यही uh, कुछ चीज़ें हैं जिससे आप इन सबको हरा सकते हैं। राइट now कोई एनर्जी वैम्पायर आपके आसपास है। I just felt energy drain, मुझे उबासी आई। सो ऑब्वियसली आपके आसपास कोई ना कोई एनर्जी वैम्पायर है, कॉन्स्टेंटली आपके एनर्जी को लाइक छीन रहे हैं। आप ये आपके बारे में एक तरीके का झूठ बोले जा रहे हैं, जो बोले जा रहे हैं एक तरीके का नैरेटिव है जो आपके बारे में ये लोग बोल रहे हैं और आप इनके नैरेटिव में फिट नहीं होती। एंड लाइक अभी आप जो भी कर रहे हो जिससे वो उन लोगों को ये नहीं बोल सकती, देखा मैंने कहा था ना तुमको ये ऐसी है, देखा मैंने कहा था ना ये ऐसी कर रही है, देखा देखा ये देखा नहीं कर पा रही है और, और आप इनके नैरेटिव में फिट नहीं हो रहे हो। ये इनका सबसे ज़्यादा बड़ा परेशानी है। एंड उनके ही लाइफ में बहुत ज़्यादा डीप इमोशनल रिस्ट्रेन है, डीप इमोशनल लड़ाई है।
वो लोग खुद को, खुद के इमोशन को एड्रेस नहीं कर रहे हैं। And at the same time because of these emotions उन लोगों ने आप पे प्रोजेक्ट किया। आप भी ऐसे हैं कि आप खुद भी इन इमोशंस को ढंग से नहीं समझ पा रहे हो एंड एक तरीके का इमोशन प्रोजेक्ट कर, करते हो, आप खुद भी करते हो बिकॉज ऑफ ये लोग आपके ऊपर इमोशन प्रोजेक्ट कर रहे हैं एंड दिस इमोशन और ये इमोशंस आपके नहीं हैं लेकिन फिर भी आप करते हैं ना। I am like I don't know why I said that, आप ऐसे बोलते हो। इनफैक्ट आप यहाँ से, आप एट दिस वेरी मोमेंट आप अपने ज़िंदगी में जो भी पोजीशन पे है आप मूव फॉरवर्ड करना चाह रहे हैं। इनफैक्ट आप स्ट्रगल करते हो मूव फॉरवर्ड करने के लिए। आपकी ज़िंदगी में राइट now पावर है कि आ, मैं किस तरीके से अपने आप को मूव मूव कर सकूँ, लेकिन फिर आपको ऐसा एहसास होता है कि पावर स्ट्रगल है, अननेसेसरी ड्रामा आपकी ज़िंदगी में होता है। जो पाथवे आप अपने लिए चूज़ करना चाहते हैं समटाइम्स फील लाइक कुछ ना कुछ इग्नोरिंग है एंड जो भी डायरेक्शन आप लेते हो ऐसा डेफिनेटली लगता है कि मैं सही दिशा लेने के बावजूद भी मैं क्यों गलत दिशा ले रही हूँ। आप इग्नोर्ड महसूस करते हो। आप इनफैक्ट राइट नाउ अपने ज़िंदगी में मूव फॉरवर्ड करना चाह रहे हो एंड कुछ भी आपको लिमिट नहीं कर सकता। इनफैक्ट आपका बिलीफ ही राइट नाउ लिमिटेड है, इसलिए आपको लाइक psychic message में डेफिनेटली ये है कि आप अपना बिकॉज ऑफ लिमिटेड बिलीफ के वजह से आप अपने आप को रोक नहीं सकते, आपको मूव आगे मूव फॉरवर्ड करना ही चाहिए। आपकी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ बेहतर आपकी ज़िंदगी में आएगा, सो आप अपने लिमिटेड बिलीफ्स को थोड़ा बदलना होगा एंड थोड़े प्लान्स में चेंज करने होंगे। आपके जो भी Original प्लान है जिससे आप लाइक प्लान बनाए हो कि इससे मैं लाइफ में मूव फॉरवर्ड करेंगे, आप उस Original प्लान में थोड़े चेंजेस आपको लाने होंगे। जो चेंजेस आप जैसे ही लेके आएंगे एंड जो भी पॉइंट्स एंड व्यूज़ जिसमें आप देखेंगे एंड लाइक जो जिस फील्ड में भी आप तरक्की चाहते हो, ये डेफिनेटली है कि एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ नीश है। इस पर्टिकुलर टाइप ऑफ नीश में आप ऑब्वियसली तरक्की चाहते हो, तरक्की आप कॉन्स्टेंटली आपकी ज़िंदगी में चाहते हो। इनफैक्ट आप जो भी पर्टिकुलर टाइप ऑफ नीश में काम कर रहे हो, आप बहुत ज़्यादा हाई डिमांड में रहोगे, आप बहुत ज़्यादा हाई डिमांड में रहोगे, लोग आपको जानेंगे, लोग आपको पहचानेंगे, आप हाई डिमांड में रहने रहोगे। आपको राइट नाउ हाईली बोला जा रहा है कि please stand up for yourself. जो इंपॉर्टेंट है आपकी ज़िंदगी में आपको उसके लिए स्टैंड अप लेना चाहिए। जो भी चीज़ें, जो भी ओपिनियंस है, आप लाइक अपने ओपिनियन सामने रखो एंड uh, जिन इनफैक्ट राइट नाउ बहुत सारे जो आपके नेगेटिव हेटर्स हैं वो लोग अपने पॉइंट व्यू सामने रख रहे हैं। लाइक uh, ये मेरा नैरेटिव है looking at psychic Pooja's collective, और I call it Pooja, okay. हम सबको हमें पूजा के नाम से बुलाती हूँ because it's it's very much clear.
लाइक uh, पूजा के नैरेटिव से, लाइक uh, पूजा एक टाइप ऑफ नैरेटिव में रहती है, क्योंकि मैंने आपको बोला था ना देखो पूजा ऐसी ही है तो पूजा ऐसी ही है। सो एक टाइप ऑफ नैरेटिव में हम सब लोग बैठ नहीं रहे हैं, फिट नहीं बैठ रहे, तो इनको इस चीज़ से बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है। So that is also something. मुझे मेरे कलेक्टिव को कुछ नाम देना चाहिए। <laughs> ओके, सो राइट नाउ ये लोग जो भी आपको बोलते हैं एक टाइप ऑफ इनका ओपिनियन क्लैशेस हो रहा है जिनसे भी ये बात करते हैं, एंड इट ऑब्वियसली ये लोग खुद अपना ओपिनियन सामने रखना चाहते हैं, and they also want to say कि आप गलत हो, ठीक है, आप गलत हो ऐसे बताना चाह रहे हैं। कृष्णा कॉन्शियस के लोग गलत है, कृष्णा गलत है ये बताना चाह रहे हैं। I think we will call it K C, K C Krishna consciousness, K C, K C गलत है। एंड, एंड ये जो लोग भी केसी से नफरत करते हैं, uh, जो भी, because we all live in Hare Krishna consciousness है अगर, क्योंकि हम सब लोग हरे कृष्णा महामंत्र के कॉन्शियसनेस में, एको चेम्बर ऑफ कॉन्शियसनेस में जीते हैं, सो हम सब लोग केसी है। ओके, दैट्स वन थिंग। मैं खुद अपना अपना थीम भूल गया, like the song that I I constantly live in Hare Krishna Mahamantra echo chamber, that is something. So we live in Hare Krishna, Hare Krishna, oh God, we all live in Hare Krishna Mahamantra echo chamber, so we all are Krishna consciousness, so KC, okay. In fact इन लोगों के बातों से आप बहुत आसानी से इरिटेट हो जाते हो, ये लोग के ओपिनियन से आप इरिटेट हो जाते हैं, इनके जिस तरीके से बात करते हैं आप इन चीज़ से इरिटेट हो जाते हैं। इनफैक्ट आप इनसे कोई रिलेशनशिप रखना नहीं चाहते, बिकॉज आपका level of vibration is way up higher than इनका level of vibration, if you you just don't even like them. आपको कॉन्स्टेंटली क्लियरली psychic मैसेजेस की आप अपने आप पे बिलीव करो, अपने आप सेल्फ बिलीव करो, जो भी आप डिमांड डिमांड करते हैं दुनिया से, जो भी डिज़ायर करते हैं उसमें आपको तरक्की मिलेगी। यहाँ पे प्रीटी मच क्लियर है लाइक एनर्जी वाइज में। अब मैं इसको टैरो में डालूँ तो व्हाट आर द कार्ड्स मतलब बोल सकते हैं, that is like two of two of wands, five of wands and seven of wands. Look at the energy, that kind of energy अगर मैं कार्ड्स में बोलूँ तो, and then you can, if you are a psychic tarot card, मतलब टैरो कार्ड रीडर है तो कार्ड्स बाहर रख के एक बार लाइक पढ़ लो खुद के लिए, that kind of energy it is अगर कार्ड्स में बोलूँ तो।
Anywho, definitely मैं आप लोगों को डेफिनेटली सजेस्ट करूँगी कि हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब करके ऑल बेल नोटिफिकेशन पे आप ज़रूर दबाइएगा, जिससे आपको सारी जानकारी हमारे चैनल की मिलती रहेगी। शेयर कीजिएगा हमारे वीडियोस को अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ। Okay, definitely for personal readings links are in description box below. आपको मुझसे पर्सनल रीडिंग लेना है तो दिस इज़ द वेबसाइट जहाँ पे आप मुझसे पर्सनल रीडिंग ले सकते हैं। Pooja Kataria डॉट कॉम ये वेबसाइट है। यहाँ पे आप कोई भी सेक्शन का रीडिंग हमसे ले रहे हैं तो इतना आप ज़रूर जानिए कि आपको हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक रीडिंग मिलेगा, आप कंप्लीट पैसा वसूल रीडिंग मिलेगा। जो भी आप सवाल पूछ रहे हो, एक सवाल या दो सवाल, uh, मतलब कितने भी सवाल आप पूछ रहे हो, वो सारे सवालों का कंप्लीट इंसाइट के साथ आपको जवाब मिलेगा। सो आप मुझसे पर्सनल रीडिंग ज़रूर लीजिएगा, because I am the best psychic that you can ever come across. That is Pooja Kataria dot com ये वेबसाइट है, यहाँ पे जाके आप मुझसे पर्सनल रीडिंग ज़रूर लीजिएगा। लेट मी सी कार्ड से कि आपके बारे में क्या मैसेजेस आ रहे हैं। You need to move forward. बार बार आपके लिए कृष्णा कॉन्शियसनेस जो हम सब लगे हैं केसी, हम सब के लिए एक बात ज़रूर है, like a chariot, you need to move forward. आप भी हमारे ज़िंदगी में चाहे जो कुछ भी हो रहा है, केसी के लाइफ में जो कुछ भी हो रहा है, you need to move forward because these people will constantly project some kind of thought, constantly एक तरीके के बात से बात करेंगे, एक तरीके का थॉट प्रोसेस प्रोजेक्ट कर रहे हैं आप लोगों के ऊपर, एक ए टाइप ऑफ थॉट कि ओ आप ऐसे हो, आ, आपका नैरेटिव मैंने कुछ ऐसे बनाया है, so there are people should think of you in a certain way, so there are people definitely आपके बारे में ऐसे सोचना चाहिए, ए टाइप ऑफ नैरेटिव आपके बारे में बना रखा है। So they that's happening. World is here, Knight of Pentacle है यहाँ पे, हर्मिट है, the state, oh my God, I mean collective आपको ना डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट आपके लिए यही मैसेज है कि आप प्लीज़ मूव फॉरवर्ड कीजिए, इन uh, इन लोगों का बात ज़्यादा मत सुनिए। Ending up with emperor collective, oh my God KC, ये तो बहुत अच्छी बात है।
Five of Pentacles. I really do not like the word KC. Obviously, it's a Krishna consciousness because Krishna ने एक KC नाम के <laughs> डीमन को मारा था and I definitely don't want to uh, evoke KC, that's for sure. So मैं KC नहीं बोलने वाली. Okay. I, I need to think of something uh, for the collective. Ah. All right. So यहाँ पे pretty much ये psychic message it's pretty much आप एक रास्ता ही लीजिए जिसमें आपको लाइक प्रॉफिट मिलेगा, जिस चीज़ के तरफ आपको देखना चाहिए, क्योंकि कॉन्स्टेंटली अपने आपके ज़िंदगी में ग्रोथ आ रहा है, कॉन्स्टेंटली आप आगे बढ़ते रहोगे। मनी मैटर्स आपके लाइफ में जो भी मनी मैटर प्रॉब्लम्स है उस मनी मैटर प्रॉब्लम्स में आपको सोल्यूशन मिलेगा, कॉन्स्टेंटली आप सोल्यूशन सी सोल्यूशंस देखोगे। And there are many many things जो आप लोगों को नहीं बताना चाहते। एंड यहाँ पे हर्मिट भी प्रीटी मच क्लियरली यही बोल रहा है यहाँ पे कि जो भी इंफॉर्मेशन है वो आप अपने तक ही रखिए, हर एक के साथ शेयर ना करें। जो भी इमोशनल कंसर्न्स हैं, जो भी प्लान्स है किसी के साथ शेयर ना करें। एवरीथिंग लाइक एक सीक्रेट में रखने से सिचुएशन बहुत सही रहेगा। सो आपको हाईली रिकमेंड करा जा रहा है कि चीज़ें ना बोले। जितना आप लोगों को बात नहीं बोलोगे उतना ही आप स्ट्रेंथ में आओगे, क्योंकि यहाँ पे जो एक कैरेक्टर है, not one character, there are many many characters जो एक तरीके से एक नैरेटिव आपके ऊपर इम्पोज कर रहे हैं that you are a type of personality, आप एक टाइप ऑफ पर्सन हो। सो वो लोग आप अपने नैरेटिव में आपको नहीं रख पा रहे, so they are like constantly like जो भी नैरेटिव रख रहे हैं तो ये दूसरों को बोल सके, देखा मैंने बोला था ना, देखा मैंने बोला था ना, अभी वो लोग देखा मैंने बोला था नहीं कर पा रहे। That's why they are having a type of headache. They are like अगर वो लोग इन सारे कहानी को अगर वो दूसरों के सामने ना बोलते तो ही ठीक था, क्योंकि अभी उनको दरवाज़ा नहीं मिल रहा कहाँ से वो यहाँ से निकल सके। They need to walk away, they need to stop spreading rumours about you. Like लेकिन कॉन्स्टेंटली ये लोग ना इन इनकी पर्सनालिटी ऐसी है, इनको तो किसी ने ढंग से बताया नहीं कि आपको आ, सही तरीके से करना क्या चाहिए, सही रास्ता क्या है। इनको तो हमेशा गलत चीज़ ही बताई गई है। सो दे आर लाइक उनको पता नहीं है कि उनको actually right now at this very moment करना क्या चाहिए। सो, बचपन से जो सीखा है, बस बचपन से जो उनकी personality according to them they are right. The fact is लोगों के बारे में रूमर स्प्रेड करना एक, एकदम गलत है, बहुत गलत है। लेकिन इन लोगों को लगता है कि ये ये रूमर स्प्रेड करके कोई गलती नहीं कर रहे। फॉर देम इट्स लाइक आपकी एक आप नॉर्मल पर्सन थे, आप आपकी पर्सनालिटी से आप जैसे कैसे भी रहते थे, फॉर आपको ही इन लोगों ने इसलिए टारगेट किया कि some way a lot of times ये रूमर स्प्रेड करने के बाद में भी नैरेटिव में आपको बैठा लेते थे और आप लाइक आप अनकॉन्शियसली अपने ही काम करते करते लाइक लोगों को ये लोग ये बात प्रूव करने के लिए मतलब हाँ, वो हो जाते थे कि देखो मैंने कहा था ना, she is something like that. So इनके नैरेटिव में अभी आप बैठ नहीं रहे हो, that is giving them a big headache. So that's why they are like planning, constantly planning, plotting, but still उनको रास्ता दिखाई नहीं दे रहा। फॉर यू इट्स लाइक अभी भी आप जो भी काम कर रहे हो, फ्यूचर में जो भी काम करना चाहते हो एंड फ्यूचर में जो भी तरक्की आप अपनी ज़िंदगी में चाह रहे हो, जो भी तरक्की आप चाहते हो, um, ये साल के 2023 जैसे ही शुरू हुआ, मैंने जो भी psychic मैसेजेस पोस्ट किए, मैंने कलेक्टिव के लिए हमेशा ये बात बोली है, प्लीज़ अपने प्लान्स किसी के साथ शेयर ना करो। एंड कॉन्स्टेंटली भगवान श्री विष्णु बार बार अपने कूर्म अवतार में आ रहे थे and they are he is constantly saying, मैंने कूर्म अवतार से लेके अभी तक जितने भी अवतार लिए, सिंह, सिम्हा अवतार तक भी जो भी अवतार लिए, हर एक चीज़ को मैंने सीक्रेट रखा, सीक्रेटली मैंने इस चीज़ को लाइक, uh, काम किया है और मैंने किसी को नहीं बताया। सेम वे आप भी अपने लाइफ में जो भी काम कर रहे हैं अपनी ज़िंदगी को बदलने के लिए, अपने मूविंग फॉरवर्ड के लिए, एक ही रास्ता लेने के लिए, या जो कुछ भी आप प्रोजेक्ट करना चाहते हो, काम करना चाहते हो, लाइफ में ग्रोथ चाहते हो, do not tell your information to anyone. And one more thing, आपकी वाह, this is the first time I am observing, मेरी आंखें सीधे इसके पास लेके गई, मैं कभी भी इस कार्ड को देखते हुए I am just watching this and watching this fishes जो यहाँ पे वाटर में है, मैंने इसको आज तक नहीं देखा। राइट नाउ मैं इमोशन के बारे में बात कर रही थी, गॉड मुझे बताया देखो भाई यहाँ पे मून है and look at the dot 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 to the world. I am like क्या ऑब्जर्व किया है मैंने, अभी ऑब्जर्व किया है मैंने ये इस कार्ड के साथ मैं इतने टाइम से रीडिंग कर रही हूँ, आज ही मैंने ऑब्जर्व किया है। It's like there are some kind of way में वो आपके ऊपर चीज़ें प्रोजेक्ट कर रहे हैं, like emotion project towards your growth, to your world, to the money, to like many many things. So आप राइट नाउ ये कार्ड तो प्रीटी मच यही बोल रहा है कि जो कुछ भी प्रोजेक्शन हो रहा है आपके, आपको लेते हो, आपके स्ट्रेंथ को लेते हो, आपके वर्ल्ड को लेते हो, आपके मनी को लेते हो, आपके रिलेशनशिप को लेते हो, चाहे कुछ भी लेते हो, आपका और भगवान का रिलेशनशिप को भी लेते हो, because this card shows relationship between you and God. And उस चीज़ को भी लेते हुए दे आर लाइक एक टाइप ऑफ थॉट प्रोसेस, एक रूमर्स लोगों के बीच में स्प्रेड कर रहे हैं एंड दे, वो लोग जो भी वो रूमर स्प्रेड कर रहे हैं वो एकदम ऑथेंटिसिटी है, ये सब वो बताना चाह रहे हैं। For you it's like you need to change this thought process and tell them कि नहीं, जो आप भी बोल रहे हो वो बकवास है, जो मैं कर रही हूँ वो सत्य है। So that is also happening. आपके लिए हाईली ये कहा जा रहा है स्ट्रगल मत करो। और यही टाइम था जब मैंने अपने ट्राईपॉड को टच करना था। Anyhow I take it as omen, as take it as like a psychic message, like आप अपने साथ स्ट्रगल मत करो, आप अपने साथ लाइक गलत बर्ताव मत करो, अपने आप को स्ट्रगल uh, में ना रखें। आपके ऊपर फिलहाल के लिए ये प्लान्स This card is like showing a huge plan. आप अपने ज़िंदगी में ह्यूज प्लान कर रहे हो, वो जो भी प्लान आप कर रहे हो उसके अंदर थोड़ा सा चेंज की ज़रूरत है, थोड़ा सा चेंज की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे लोग एक टाइप ऑफ प्रोजेक्शन कर रहे हैं। चेंज की ज़रूरत है। कॉन्स्टेंटली भगवान जी से प्रोटेक्शन पूछिए, कॉन्स्टेंटली भगवान जी से जब प्रेयर्स करते हो अपने प्रेयर्स में प्रोटेक्शन पूछिए, and always be in Hare Krishna, um, Hare Krishna Mahamantra Krishna consciousness echo chamber में। I live in Hare Krishna Mahamantra. <laughs> मैं क्यों अपना फेस आज, आज मैं भूल गया, आज मुझे याद क्यों नहीं रह रहा। इट्स ऑल अबाउट ये psychic message की वजह से मैं वो बोल नहीं पा रही। I live in Hare Krishna Mahamantra echo chamber. Yeah that is something, that is my affirmation by the way. Like you live in Hare Krishna Mahamantra echo chamber, so believe in that. Positivity आपके लाइफ में ज़रूर आएगी। एंड, uh, आपका relationship with with the God, your relationship with the money, with your career, with your growth, सब कुछ बदलेगा। थोड़ा सा प्लान्स में चेंजेस ला के देखिए ना, आप ये समझोगे, समझ में आ जाएगा कि आपको ग्रोथ कहाँ मिल रहा है। एंड वन मोर थिंग, आपको डेफिनेटली ऐसा लग सकता है कि मैं, मुझे पता नहीं मैं कहाँ जाऊँ and like I am confuse, but यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ एक रास्ता नज़र आ रहा है। आपने पहले से ही कुछ चीज़ें प्लान कर रखी होगी, पर एक रास्ता नज़र आ रहा है, बिकॉज यहाँ पे भी एक रास्ता, एक रास्ता, एक रास्ता, एक रास्ता, and she is like thinking. So यहाँ पे जो भी एक रास्ता, like she, this is also just one रास्ता। सो जो भी आप रास्ता में जा रहे हो वो आपको एक ही रास्ता नज़र आएगा कि कहाँ पे आपको जाना है, and that is the one path जो आपको जाना चाहिए। दैट इज़ द ओनली एक पैथ जो आपको लेना चाहिए और जाना चाहिए। एंड एक बार आप अपने प्लान को, अ, डिसाइफर करके देखिए एंड फिर उसमें आगे बढ़ के देखो, एंड आपको ये समझ में आएगा कि आपको वहीं पे मूव करना है। I don't know why God is telling me to catch, ये, ये डेक पकड़ने के लिए कहा गया है। एंड लेट्स सी, इसमें से जो भी कार्ड आता है हम बताएंगे आपको। ये सामने है and Lord told me to catch this time. और take time out. Okay, take time out, this the card. एक मिनट स्पेस कर लेते हैं हम। क्या कर रही हूँ मैं? Okay, take time out. Bear spirit, brown bear spirit, it's not even bear. Take time out.
Right now this brown spirit is pretty much saying that right now इन सब के साथ कि अभी आपको टाइम है एक्ट करने का। Now you need to act on it because अभी टाइम है फोकस करने का, अटेंशन देने का। बी पेशेंट कि आप जो भी काम कर रहे हो वो सही टाइम में कर रहे हो, क्योंकि ब्राउन स्पिरिट जो आ चुका है ये आपको आपको सिग्नल दे रहा है कि आप ज़िंदगी में आप जो भी काम कर रहे हो बेस्ट सर्व करोगे अपनी ज़िंदगी में, आप उस चीज़ के ऊपर फोकस कर पाओगे, जो भी हार्ड वर्क कर रहे हो उस चीज़ के ऊपर फोकस कर पाओगे, जो भी गोल्स आप चाहते हो उस चीज़ में फोकस कर पाओगे। मोमेंट में आप जो कुछ भी आगे रखोगे, आपके एक्शंस लोगे, जो भी टाइम के साथ आप एक्शंस लोगे, जिस चीज़ के ऊपर भी आप मेडिटेट कर रहे हो right now, just just wish on it and act on it, आप अपनी ज़िंदगी में वो सारे काम कर पाओगे। एंड बियर स्पिरिट एक और चीज़ यहाँ पे बता रहा है कि कभी कभी आपको लाइक थोड़ा सा रिलैक्स करना चाहिए, जस्ट जस्ट स्लीप, जहाँ पे जब भी आपको ऐसे ये इन इमोशंस के आसपास जब भी आप होते हो, या हेडेक है, समझ में नहीं आ रहा, कंफ्यूजन है, just take a nap, just take a nap, sit down, relax and take a nap. Okay, just take a nap and refresh होने के बाद में तब अपने प्लान्स के बारे में सोचिएगा। जो भी आपको क्रिएट करना चाहते हो, नेक्स्ट स्टेप रखना चाहते हो, जिस चीज़ के ऊपर भी आप आ, आगे जाना चाहते हो, जो भी लैंड अपने ज़िंदगी में आप बनाना चाह रहे हो, जिस चीज़ के ऊपर भी आप लाइक इमेजिन कर रहे हो कि मेरा ज़िंदगी फ्यूचर में सो एंड सो रहेगा, वहाँ पे मैं इस तरह के स्पेस क्रिएट करूँगी, जो भी पॉसिबिलिटी है मेरी ज़िंदगी में मैं उसके तरफ देखूँगी, जो भी प्लान्स है उसकी चीज़ों की तरफ देखूँगी। एंड आपको ये डेफिनेटली बोला जा रहा है, बो, बोला जा रहा है। I can't believe this. जब मैं psychic message देना शुरू करती हूँ, समटाइम्स माई टंग ट्विस्टेस ट्विस्ट हो जाते हैं, मैं कुछ शब्द ठीक से नहीं बोल पाती हूँ, इसलिए ना I don't book निकाल के कभी मैं रीड नहीं करती। There is like lot of times I personally feel like Bhagavad Gita निकाल के समटाइम्स मैं एक लाइक uh, उसमें से मैसेज आपको दूँ, बट द फैक्ट इज़ मैं जानती हूँ अगर मैं uh, जब when I am psychically in tune और मैं रीडिंग करूँ, मेरा टंग ट्विस्ट अलग तरीके से, एंड मैं जो भी प्रोनाउंस करूँगी एकदम बकवास प्रोनाउंस करूँगी। मैं अपना अपने आप को एम्बेरस नहीं करना चाहती। So I hope so future में भगवान जी मुझे स्ट्रेंथ दे कि मैं ये सब कर पाऊँ, बट फिलहाल के लिए I am just praying to the Lord कि मुझे सही डायरेक्शन में रखे। Okay, let let me continue the psychic reading. That is something आप एक सही प्लान में रह सकें। Let me again channel the message. Okay, right now यहाँ पे भी ये भी बताया जा रहा है कि आप प्लीज़ रिमेंबर कीजिए, कभी कभी जब आप कंप्लीटली ओवरवार्म हो जाते हो तो वहाँ आपको सोना भी चाहिए। जब ड्रीम कर रहे हो अपने लाइफ को आगे ले जाने के लिए, अपनी ज़िंदगी को रीसेट करने के लिए, क्लियर अहेड अपने आप को देखने के लिए, जो भी स्ट्रैटेजाइज आप कर रहे हैं अपनी ज़िंदगी के अंदर, जो भी प्लान्स आप रख पाएँ, एंड जो भी अपने ज़िंदगी में पर्सनल किसी पर्टिकुलर पर्सन को लेते हुए आप जो भी विश कर रहे हो, जो भी एक्सपीरियंस करना चाहते हो अपने ज़िंदगी के साथ, अपने हार्ट डिज़ायर्स के साथ, अपने इंसाइट्स के साथ, यहाँ पे टोटली इंफॉर्मेशन ये है कि आप वो एक्सपीरियंस कर पाओगे, पॉसिबिलिटी अपनी ज़िंदगी में ला पाओगे, वो एनवायरनमेंट चेंज आप ला पाओगे, जो भी प्लान्स है उस चीज़ के ऊपर आप वो प्लान्स कर पाओगे। आपको डेफिनेटली राइट now इंश्योर करता है, ये पूरे कार्ड्स यहाँ पे इंश्योर कर रहे हैं विद द बेयर स्पिरिट की आपकी ज़िंदगी के अंदर जो भी प्लान्स है वो ज़रूर रहेगा, आपके एनर्जी परफेक्टली रहेगा। वाइजली अपने एनर्जी को आप लेते हुए काम कीजिएगा एंड बी पेशेंट। आप जो टाइम है जो जहाँ पे आपको काम करना चाहे तब वहाँ पे वो काम आप ज़रूर करोगे। रिलैक्स रहिए, काम रहिए, पीसफुली अपने आप को रिचार्ज करते हुए आप एक्शन लीजिए एंड डेफिनेटली आप ये देखेंगे कि आप अपनी ज़िंदगी के अंदर वहाँ पे वो वो काम कर पाएँ, वहाँ पे आपको वो वैसे रिजल्ट्स मिल जा मिल जाएंगे जो रिजल्ट्स की तरफ आप देख रहे हो। प्रीटी मच जो भी कंफ्यूजन है यहाँ पे आपको डेफिनेटली रास्ता मिल जाएगा, कौन से रास्ते में जाना है। ऑब्वियसली एम्परर स्टेटस आपको एंड में मिलेगा। बेयर स्पिरिट डेफिनेटली यहाँ पे ये बोलने के लिए आया है, जो भी आप एक्शन लोगे वो एक्शन लेते रहिए, लेकिन बीच में कभी कभी रिलैक्स भी हो जाइए। जहाँ पे आपको लाइक लगे कि आप बर्न आउट हो रहे हैं वहाँ पे रिलैक्स हो जाइए। आपके आपका भगवान के साथ भी रिलेशनशिप एकदम स्ट्रॉन्ग रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा। आपको जल्दी ये समझ में आएगा कि जो भी रास्ता मुझे लेना है वो रास्ता मुझे लेना है, उसी से ही मुझे मेरे लाइफ में ग्रोथ नजर आएगा। So this was the psychic message आप सबके लिए। I hope so आज के psychic message से आप सबको इंसाइट लाइटन मिले, गाइडेंस मिले एंड अपनी ज़िंदगी के अंदर वो एक्शन आप ले पाए। एंड एक और बात, अभी तक आपने जो भी एक्शन अपनी ज़िंदगी में नहीं लिया वो एक्शन लीजिए तो आपको ये समझ में आएगा कि आपके लाइफ में आप बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहे हो। ऑलराइट, प्लीज़ अपनी बहनों को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब करके ऑल बेल नोटिफिकेशन पर दबाइए, जिससे आपको सारी जानकारी हमारे चैनल की मिलती रहेगी। शेयर कीजिए हमारे वीडियोस को अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ। इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक आप जरूर दीजिएगा। For personal readings links are always in the description box below. Description box में ये वेबसाइट लिंक है Pooja Kataria डॉट कॉम, इस पर आप जब अगर आप क्लिक करते हो तो आपको मेरे वेबसाइट पर ले जाएगा एंड वहाँ पर जाके आप जो भी सेक्शन का रीडिंग मुझसे लेना चाह रहे हैं आप लीजिए। मैं आपको कंप्लीट इंसाइट के साथ रीडिंग दूंगी। रीडिंग्स कभी भी एक सेंटेंस या वर्ड में नहीं होगा, कंप्लीट इंसाइट्स के साथ होगा, रेमेडीज़ के साथ होगा, कंप्लीट क्लियरिटी के साथ आपको एक्यूरेट मैसेजेस दिया जाएगा, जिससे आप अपने लाइफ को इम्प्रूव कर पाएंगे, जिससे आपको लाइक ऐसा एहसास होगा कि uh, पैसा वसूल रीडिंग आपको मिला है। तो आप मुझसे डेफिनेटली PERSONAL READING ज़रूर लीजिएगा। Thank you so much for watching this video. Hare Krishna. मैं राइट नाउ एनर्जी को क्लियर कर रही हूँ, आप हो सके तो प्रेयर को एक्सेप्ट कर सकते हैं। Other than that, Hare Krishna.